जैसी लाइटनिंग हुई तो वो देख रहे हैं कि जो घर में लोग उन्हें दिखते थे उन सबकी बॉडीज उस बरगद के पेड़ से लटकी हुई हैं, छह बॉडीज। जाती हूँ तो वो बच्चों को उठाने जाती हैं, बच्चों के कमरे में, बच्चों के कमरे में एक बालकनी है, वो बालकनी में देखती हैं एक औरत और एक छोटा, वही छोटा बच्चा खड़े हुए हैं, उन्हें मतलब ऐसे I don't 270 degree वाली मुंडी पे उन्हें देख रहे हैं एंड वो नीचे कूद जाते हैं।
तो दोस्तों स्वागत है आपका एक बहुत ही मजेदार Podcast में और आज का Podcast होने वाला है हॉरर, जो कि आपका फेवरेट टॉपिक है। और आज हमारे साथ हैं दिव्य भाई, जो कि khooni monday चैनल के ओनर हैं। ये हर मंडे एक horror story, animated horror story upload करते हैं और इन्होंने अभी अपने चैनल पे इंडिया की first animated horror web series भी डाली थी। तो भाई बिना किसी देरी के हमें ज़रा ये बताओ, आपका हॉरर कंटेंट से क्या प्यार है यार, कैसे घुस गए आप हॉरर में? क्या ऐसा हुआ आपके साथ जो आपको लगा नहीं यार मैं हॉरर कंटेंट बनाता हूँ?
यार मैं अब हॉरर का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, लेकिन ये हॉरर का फ़ैन की एक जर्नी है बड़ी इंटरेस्टिंग सी, तो ज़्यादातर लोगों को पता नहीं है, ये अपने चैनल पे भी मैंने ज़्यादा शेयर नहीं करी है। आ, पर बचपन में ना एक आ, मुझे बहुत शौक था आहट और ये सब देखने का। तब मेरे को डर डर भी बहुत ज़्यादा लगता था, लेकिन बहुत शौक था। आ, ये होगी फोर्थ फिफ्थ क्लास की बात होगी। आ, मेरे घर के सामने ना एक पेड़ था, पीपल का पेड़ था बड़ा सा, तो उसे देख देख के ना मुझे डर लगने लगा था। ये सब होते होते प्रोसेस में थोड़ा डर लगने लगा, रात अंधेरा हुआ, डर लगने लगा, ठीक है हो गया। ऐसा मैं पागल सा हो गया, ऐसा क्रेजी सा हो गया था मैं कि उस पेड़ में मुझे चीज़ें दिखने लगी, मैं हेलुसिनेट करने लगा था, या वो एक्चुअल में थी चीज़ें पता नहीं। एक बिल्ली से शुरुआत हुई कि बिल्ली कहीं उस पेड़ में इधर उधर कहीं जा रही है, वो मुझे लगा शायद होगी या नहीं होगी। फिर उसके बाद चमगादड़ इमेजिन करने लगे कि चमगादड़ हैं, इमेजिन पता नहीं इमेजिन कर रहा था मैं या थे पता नहीं अभी भी मुझे। तो वो धीरे धीरे डर बढ़ता गया। फिर आ, आ, मुझे वहाँ पे शैडोज दिखने लगी, काले से साए दिखने लगे उस पीपल के पेड़ में। सब रात में हो रहा है ये और मेरी फटती जा रही है। मतलब ऐसा भी हो रहा है कि मैं चुपचाप ऐसे साइड में बैठा हुआ हूँ घर में कहीं, आ, लेकिन किचन और डाइनिंग रूम था जो खाने का, वहाँ से पेड़ दिखता था वो खिड़की से। तो उसको देख के मैं अंदर ही अंदर घबरा रहा हूँ, किसी को बता नहीं रहा हूँ घर पे कि कुछ हो रहा है ऐसा मेरे। फिर एक दिन हमारे नेबर्स के घर पे हम लोग डिनर कर रहे थे एंड छत पे था मैं एंड उनके छत पे एक झूला था, एंड कहते हैं रात के आठ बजे या साढ़े आठ बजे अंधेरा होने के बाद बेसिकली झूले पे नहीं बैठना चाहिए। ये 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 एक मान्यता है, मतलब वो राजस्थान के थे और राजस्थान में तो काफ़ी ज़्यादा ये है कि झूले पे बैठना नहीं चाहिए रात के अंधेरा होने के बाद बेसिकली कि कुछ होता है वहाँ पे पैरानॉर्मल और ये सब।
अच्छा, ये तो मैं पहली बार सुन रहा हूँ। अच्छा।
तो मैंने कहा अब डर तो रहा था मैं, लेकिन बच्चे के उसमें कि नहीं मुझे डर से हटना भी है, तो मैंने कहा बैठूंगा मैं। उस दिन मैं बैठा, अभी भी पेड़ दिख रहा है मुझे सामने, छत है, पेड़ में अभी भी मुझे चीज़ें दिख रही हैं। अचानक से मुझे उस पेड़ पे एक सफ़ेद कलर का कुछ छवि सी दिखती है, मतलब ऐसा क्लियर नहीं दिखती, धुंधला सा कुछ दिखता है। एंड वो दिखता है कि in a flash, like it is happening in a flash. दिखा, वो मेरे पास आया और झूला गिर गया। एंड वो टूट के, मतलब मैं गिर गया उस झूले से, तो उसकी चेन टूट गई, निकल गई। और मुझे आज तक पता नहीं है कि वो क्या था, वो क्या हुआ। मैं रोने बैठ गया वहां पे, मतलब चोट भी लगी और ये सब भी हुआ। मैंने तब भी घर पे किसी को नहीं बताया, क्योंकि ये था कि ऐसे लोग मुझे फट्टू समझेंगे, तो मैंने कुछ नहीं बताया। एंड ये अब हो गया था, काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गई थी हालत कि ये क्या हो रहा है। और वो झूले का गिरना तो बस मैंने कहा बहुत हो गया, अब इत, इत, इतना डर नहीं। और जो मोहल्ले के बच्चे हैं वो तुम्हें बोले जा रहे हैं कि अरे फट्टू है तू, डरता है तू, जो डर गया सो मर गया, तू मर जाएगा, तू मर जाएगा, जो डर गया सो मर गया। ये ऐसे दिमाग में चलता रहा, चलता रहा, मैं चलता रहा। मैंने और एक दिन डिसाइड किया कि मर जाऊंगा, डरूंगा नहीं।
अच्छा।
तो तब हमने वही किया जो सब करते हैं, I think, भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। तो हनुमान चालीसा याद करी, रोज स्कूल जाते हुए सुबह हनुमान चालीसा बोलते हुए जाता था मैं। उसके बाद धीरे धीरे वो हेलुसिनेशंस कम होने लगी। अब पता नहीं महावीर हनुमान थे या कुछ और था, बट वो कम होने लगा, अंदर से निकलने लगा। उसके बाद मैं रात में बैठ के रात के दो दो बजे हॉरर फिल्म्स देखता था, ये सब किया, मतलब जो भी आईएमडीबी की टॉप लिस्ट देखी उसमें हॉरर फिल्म्स वगैरह देखी। उसके बाद फिर कहा कि अब चलो डर भाग गया है, अब उसके बाद नेक्स्ट फेज है एनकाउंटर करने का, कि जाओ हॉन्टेड जगहों पर और एनकाउंटर करो कुछ के होता है कि नहीं होता। तो मैं वहाँ गया, ग्रेवयार्ड्स में जाना शुरू किया पहले तो रात में। तो वहाँ पे हमेशा ना मुझे ऐसा फील हुआ कि आ, कुछ है, मैं बहुत कोशिश कर रहा हूँ कि वो मुझसे इंटरेक्ट करे, लेकिन वो कर नहीं रहा है।
तो ये ये सब हो रहा है, मतलब प्रेजेंस मैं फील कर पा रहा हूँ, एनर्जीज थोड़ी फील कर पा रहा हूँ आज।
तो आप क्या उस टाइम मतलब बात करने की कोशिश कर रहे कर रहे थे या अच्छा।
हाँ हाँ, मैं कोशिश करता था, मतलब ये जो उइजा
भाई उस टाइम आपकी एज क्या थी? उस टाइम जब आप ग्रेवयार्ड का सीन
यार ये आई थिंक टेंथ इलेवेंथ तक आ गए थे।
तो आप अकेले गए थे?
अकेले भी गया हूँ बहुत बार, कुछ लोगों के साथ भी गया हूँ। लोगों के साथ होता था तो लोग थोड़े से फटरी होती थी उनके, अरे ये क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है और ये सब। बट मैंने कहा नहीं करना है, वो तो तब तब तक तुम्हारे अंदर चुल हो जाती है ना, तुम चुल में रह रहे होते हो उस टाइम। तो प्रेजेंस है, ये है, वो है। तो मुझे फिर उसके बाद मैं रिसर्च भी करता रहा था, क्योंकि ये मैं थोड़ा सा ऑब्सेस हो गया था इस टॉपिक से, तो मैं रिसर्च वगैरह कर रहा था। तो रिसर्च में मुझे ये समझ आया कि एनर्जीज एग्जिस्ट करती हैं, वो तो साइंस भी मानती है, negative energies, positive energies. Energies का ही फॉर्म स्पिरिट्स है, अच्छी स्पिरिट्स, बुरी स्पिरिट्स। मतलब अगर आप भगवान में मानते हो, भगवान को आप कहते हो कि है कुछ सोर्स, तो वैसे ही एक नेगेटिव सी सोर्स भी है। तो पॉजिटिव स्पिरिट्स और नेगेटिव स्पिरिट्स दोनों कोएग्जिस्ट करती हैं। सबकी चीजें इतने सारे हमारे ही बैगेज हो जाते हैं आजकल टाइम पे, तो मरने के बाद तो कितने सारे लोगों के कितने बैगेजेस छूट जाते हैं, तो वो कहीं मंडराते रहते हैं, आसपास होते रहते हैं। आपने कई बार ऐसे फील किया होगा कि आपके साथ कोई है या पीछे कोई है, या स्कूटी चला रहे हो पीछे कोई बैठा है शायद,
भाई हॉरर मूवी देख ले तो ऐसा लगता है कि कोई है वॉशरूम नहीं जाऊँगा। बहुत दिक्कत होती है भाई उस टाइम।
वॉशरूम नहीं जाऊंगा, बहुत दिक्कत होती है, और वो फील भी पूरी ऐसी हो जाती है। तो एनर्जीज कहीं पे भी स्पिरिट्स को एग्जिस्ट करती हैं हमारी दुनिया के साथ, ये मानता हूं मैं। एंड उसको एक ये भी है कि आपको फालतू में एंगेज नहीं करना चाहिए। जितना आप उस चीज को अट्रैक्ट करोगे अपनी तरफ, उतनी ज्यादा वो अट्रैक्ट होंगी, और जितने आप शायद डरते हो या वल्नरेबल हो, वीक हो, तो और जकड़ने का चांस है उनका कि ज्यादा कर लें। जितने आप उस चीज को लेके पॉजिटिव हो तो आई थिंक वो आपके पास नहीं आएंगी। तो ये है, लेकिन को एग्जिस्ट करती हैं। हो सकता है हमारे इस Podcast रूम में भी कोई हो।
यार ऐसे मत करो।
<laughs> भाई नहीं, यहाँ नहीं आती। <laughs> मैं मैं जहां जाता हूँ वहां से दूर चली जाती है नेगेटिव <laughs> स्पिरिट।
भाई आप जानते नहीं उनके पास रुद्राक्ष है।
हाँ। अच्छा भाई, coming back to the graveyard, तो जैसे आप कह रहे हो कि मेरे को फील हुआ कुछ है, तो वहां पे मतलब कुछ आपने फिजिकली देखा कि पत्ते हिला या कुछ गिरा या कोई आवाज, या बस एक प्रेजेंस फील हुई, जैसे आप कह रहे हो कि साइकोलॉजिकली लग रहा है कि कुछ है?
देख, दो तीन चीजें होती हैं। पहला, हवा का चलना, which is again normal, but चलना एक हवा का। फिर एक अलग सी सुगंध, एक अल, अलग सी स्मेल आनी उसके आसपास, तो दैट इज अनदर एक फिजिकल टेंजिबल थिंग जो
जो फील हो जाती है कि यहाँ से स्मेल आ रही है।
तीसरा, आपको ऐसा नहीं होता कि कोई खड़ा है, देर आर फ्लैशेस, मतलब जुप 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 फ्लैशेस हैं वो। आपको शायद उसके लिए मेडिटेशन की जरूरत पड़ेगी उन्हें देखने के लिए, या कुछ और की जरूरत पड़ेगी। मैंने तो ओइजा बोर्ड और ये सब भी करने की कोशिश करी, वहां जाके भी किया
वहां जाके
वैसे आपको ये फ्लैशेस दिखी है मतलब?
है, फ्लैशेस दिखी हैं, फ्लैशेस दिखी हैं।
अच्छा भाई साहब।
एंड uh, क्या असली है क्या नकली है उस चीज को there is no definitive answer for that, कोई आंसर नहीं है स्पेसिफिकली। जैसे मैंने कहा एनर्जीज एग्जिस्ट करती हैं, स्पिरिट्स एग्जिस्ट करती हैं, मैं इसमें मानता हूं, लेकिन आप कैसे सोच रहे हो उस चीज को, दिमाग बना देता है।
हाँ।
मतलब अगर आप कोई गाना भी सोचते रहोगे सोचते रहोगे सोचते रहोगे तो ऐसा लगेगा कि बज रहा है।
हाँ।
भाई आपका ग्रेवयार्ड पे जो वीजा बोर्ड जो बता ऊर्जा बोर्ड जो होता है जो भी कहते हैं वो वर्क किया?
हाँ
उसका
यार,
कुछ हिला,
एक्सपीरियंस अगर वर्क किया तो बताओ, तो बताओ
हिला तो सही, हाँ हिला तो सही।
सही बताओ, बताओ डिटेल में बताओ जरा।
क्या हुआ वो बताओ।
<laughs>
आ, हम लोग जैसे ओइजा बोर्ड पे लेटर्स होते हैं ना, बहुत सारे चीज़ें होती हैं, तो उस उस लेटर्स के हिसाब से ही खेल रहे थे कि जैसे जब फील हो रहा था कि कोई है तो हम सबसे पहला होता है कि आपका नाम क्या है, तो हम वो कोशिश कर रहे हैं, पूछ रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, तो वो आ, हुआ एन गया, ए गया, वी गया।
ओ भाई सही बता दो।
हाँ हाँ, मतलब हमने पूछा, रिपीटेडली पूछा, एन गया, ए गया, वी गया, और उसके बाद सब एकदम साइलेंट हो गया, और मतलब जो हवा चल रही थी तेज वो रुक गई।
उनका नाम एन ए वी से शुरू होता है, मतलब एन ए वी।
नव है, नवीन है,
नाव्या, लड़की हो सकती है क्या पता कोई नाव्या।
नवीन होगा कोई नवीन।
भाई ये क्या सीन है यार,
तेरे दिमाग में आत्माओं में भी लड़की आ रही है।
ये तो मैंने बोल दिया हंसाने के लिए।
<laughs>
<laughs>
और फिर हवा रुक गई।
हवा रुक गई वहां पे, हवा रुक गई, वो स्मेल जो एक पिक्यूलर सी स्मेल होती है वो आनी बंद हो गई।
फिर फिर उसके बाद? हाँ वो थी। अच्छा।
तो और उसके बाद कुछ नहीं हुआ, हम बैठ बैठे रहे बैठे रहे बैठे रहे, कुछ भी नहीं हुआ। तो कुछ तो हो रहा है, लेकिन ऐसे ही बहुत सारे किस्से हैं जहाँ पे और बहुत सारी क्रेजी चीजें मैंने देखी हैं। मतलब एक दोस्त है, उसका छोटा भाई, मतलब न्यूबॉर्न बेबी की बहुत तबीयत खराब रहती थी, मतलब बहुत ज़्यादा तबीयत खराब रहती थी। धीरे धीरे उस उसे सब जगह दिखवा लिया, कहीं कुछ डायग्नोस नहीं हो रहा, कुछ नहीं हो पा रहा। अब धीरे धीरे उसकी बॉडी अकड़ती जा रही है, मतलब ऐसे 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 सब टेढ़ी मेढ़ी होती जा रही है, एक दो एक दो साल के बच्चे की बॉडी। एंड uh, उसको दिखाया कि साया है इस पे, ये है वो है, और नहीं कुछ हो सकता है इसका। एंड वन डे वो सुबह या दोपहर की बात है, वो बच्चा, उसकी मुंडी 360 डिग्री घूमी हुई, वो मरा मर गया।
तो ये सारी चीजें भी हैं। अब इसको कैसे एक्सप्लेन कर सकते?
ये अब आपने अपनी आँखों से देखा है?
ये मैंने अपनी आँखों से देखा है।
भाई साहब।
ये मतलब कैसे पॉसिबल है ये सब, ये कैसे इसकी एक्सप्लेनेशन है? कुछ एक्सप्लेनेशन नहीं है इसकी। गोरेगांव ईस्ट में, बॉम्बे में मेरे मामा मामी रहते थे, उनके साथ भी हुआ है ये किस्सा। तो इसके ऊपर हमने कहानी भी बनाई है एक, बट ये हमारी पहली कहानी थी एक्चुअली जो हमने बनाई थी, वीडियो लेट डाला। तो मामा मामी के साथ मेरे एक किस्सा हुआ, उन्होंने दो दिन के अंदर अपना घर मूव किया बॉम्बे के अंदर। कितना मुश्किल है बॉम्बे में। तो उन्होंने नए घर में गए, वो एक उनके दो बच्चे थे, एक ट्वेल्थ क्लास में लड़का और ट्वेल्थ क्लास में नहीं, बारह साल का लड़का और आठ साल की लड़की। तो अब नया घर है, जैसे ही वो उस घर में आते हैं, और मामा की टूरिंग जॉब है तो वो टूर करते रहते हैं, लेकिन जैसे ही वो उस घर में आते हैं, बारह साल का जो लड़का है उसकी तबीयत खराब होनी शुरू हो जाती है। अब दोनों एजुकेटेड लोग हैं, वो सब ये सब भी चीज़ों पर मानेंगे हाँ।
हाँ डॉक्टर के पास ले गए होंगे।
डॉक्टर के पास ले गए, डॉक्टर वो तबीयत ठीक नहीं होके दे रही है, बुखार चढ़ रहा है, ये हो रहा है, आप जा रहे हो लेकिन नॉर्मल एक स्कूल का कोर्स चल रहा है, वो सब चल रहा है, जिंदगी नॉर्मल चल रही है, बस तबीयत थोड़ी खराब रहती है। अब थोड़ा फाइनेंशियली भी दिक्कत आनी शुरू हो गई, काम इतना अच्छा नहीं चल रहा था, पता नहीं क्या हुआ। लेकिन उसके और और चीज़ें, जैसे उनके घर में एक वॉशरूम था, एक बाथरूम था, जिसका नल ठीक ही नहीं होता था, उससे पानी टपकता ही रहता था। उस मतलब मेरे मॉम डैड भी गए, मेरे पापा मैकेनिकल इंजीनियर है तो वो अपना लग गए उसे फिक्स करने के लिए टैप को, लेकिन वो ठीक ही नहीं हुआ। प्लम्बर से करा लिया, सबसे करा लिया, लेकिन वो लीक करे जा रहा है। एंड ये जब सब हो गया तो मामी ने बताया कि कई बार उन्हें ऐसा लगा कि कोई नहाते हुए उनको कोई नोच रहा है। एंड अब तब भी उन्होंने उन्हें लगा कीड़े हैं, उन्हें क्या समझ आ रही है। और जब वो निशान भी मतलब पूरे ऐसे वाले निशान है पीठ पे,
निशान आ रहे हैं फिजिकली।
निशान आ रहे हैं फिजिकली, उन्हें लगा कीड़ा चल रहा है कोई, शायद बॉम्बे में कोई कीड़ा आ गया है नया, या क्या हो गया मॉइस्चर से।
और उन्होंने वो दिखाए थे निशान की निशान।
हाँ मतलब मुझे नहीं दिखाए ऑब्वियसली, बट मेरे मॉम डैड ने देखे हैं वो वो सारी चीज़ें हुई हैं उनके साथ। फिर उसके बाद ये ये सारी चीज़ें हो रही हैं। अब जैसे अपने छोटे बच्चों को, बेटी है जो आठ साल की, वो कह रही है मुझे टीवी देखना है, तो वो कहते हैं नहीं पापा कि नहीं देखना, बस बहुत हो गया, रात हो गई, अब सोने चलो। वो कह रहे हैं मम्मी तो देख रही है टीवी, और पापा को पता है मम्मी नहाने गई है, ड्राइंग रूम में कौन बैठा है। उन्हें लगा बच्ची झूठ बोल रही है, बेवकूफ़ बना रही है हमारा। उन्होंने देखा नहीं, लेकिन बच्ची ने देखा है किसी को।
ठीक है, तो ये सब चीजें चल रही हैं उस घर में, और वो एजुकेशन की वजह से नकार रहे हैं कि ये सब कुछ ऐसा हो भी सकता है। उनके दिमाग में थॉट ही नहीं आ रहा है, मतलब कि ऐसा भी पॉसिबल है। उसके बाद एक दिन मामा टूरिंग जॉब की वजह से अपना निकले हुए हैं और मामी बैठ के टीवी देख रही हैं, रात के एक बज रहे हैं, बच्चे सो रहे हैं अपने कमरे में, ठीक है। अब एकदम से, और घर भी ऐसा है कि जैसे फ्लैट है, बॉम्बे में फ्लैट्स होते हैं, तो ड्राइंग रूम है, फिर एक कॉरिडोर है, फिर दो कमरे हैं, एक इधर कमरा है, एक इधर कमरा, कॉरिडोर है। तो मामी को एकदम से एक बॉल की आवाज़ आती है, बॉल खेल खेल रहा है कोई, जैसे टक टक टक, टीवी देख रहे हैं, उन्होंने टीवी को म्यूट किया, उन्हें लगा कि उनका बेटा है, उन्हें उन्होंने कॉल किया, तो सोया नहीं तू अभी तक, क्या कर रहा है, जगा हुआ है, टक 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 चले जा रहा है, अरे सो जा मैं आती हूँ अभी। तो वो उठी आई, वो देख रही है एक कोई पाँच छः साल का लड़का होगा, बच्चा सा, धूल में लिपटा हुआ, कपड़े फटे हुए, वो बॉल के साथ कॉरिडोर के अंदर खेल रहा है उनके फ्लैट के अंदर, रात के एक बजे।
उनके फ्लैट में।
भाई मेरे तो गूज बम्स आ गए ये सुन।
भाई रोंगटे खड़े हो गए भाई। भाई ये क्या सीन है यार।
तो ये हुआ है ना। एंड उसके बाद वो उन्हें अभी भी मामी ये नहीं सोच रही है कि कुछ पैरानॉर्मल है, अभी भी वो ये सोच रही है कि शायद दरवाज़ा खुला रह गया होगा, किसी का बच्चा आ गया है।
कोई बच्चा आ गया। हाँ।
तो वो आ, उन्होंने कहा कि कहाँ से आए तुम, बात बात करी, कुछ नहीं, वो खेले जा रहा है, टक टक टक। मामी ने दरवाज़ा खोल के देखा इधर उधर कि भाई कौन है, किसका बच्चा है, कोई और तो नहीं आ गया है यहाँ पे, आवाज़ आवाज़ दी आसपास, कोई नहीं। तो फिर जब तक वो दरवाज़ा ढुका के वापस अंदर की तरफ आई, वो बच्चा जाके बच्चों के कमरे में घुस गया। उन्होंने देखा कि बच्चा भाग के बच्चों के कमरे में घुस गया। अब वो जा रही हैं अपना के बच्चों के कमरे में चला गया, ये बच्चा कौन है। वो जा रही हैं, बच्चों के कम बच्चे सो रहे हैं। अब वो लाइट वाइट उन्होंने खोली नहीं, वो अभी देख रही हैं कि कहाँ चला गया, ये क्या हो गया, फिर कोई नहीं, मतलब कुछ हो नहीं रहा है। तो बच्चों की एक मतलब सब जगह देख रही हैं वो, सब खोल खाल के सब कुछ देख रही हैं। तो बच्चों की एक टॉयज की अलमारी है जो स्लाइडिंग उसमें खुलती है, उन्होंने वो स्लाइडिंग खोली, वो फट एकदम से वो बच्चा उन पे आ गया एंड वो उन्होंने हटाया उसे एकदम से, ठीक है। और फिर एकदम वो कहीं गायब हो गया, घर में पता नहीं कहाँ चला गया वो। एंड अब क्या हो रहा है, दरवाजे पे ठक ठक हो रही है, टक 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 टक, मतलब कोई ठोक रहा है।
अरे ये मेन गेट पे।
हाँ मेन गेट पे, फ्लैट के मेन गेट पे कोई ठोक रहा है, उसे खोलो, ठक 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 ठक, ठीक है। एंड मामी वहां पे अब उनको डर लग रहा है कि क्या हो रहा है ये रात के एक बजे मेरे साथ, और ये क्या ये क्या हो गया है। वो डरती डरती दरवाजे की तरफ जाती है, दरवाजा खोलती है, वहां कोई नहीं है।
वो भाग के वापस से आती हैं कि नहीं मुझे तो अजीब लग रहा है बहुत, मैं अब रहूंगी नहीं इस घर में, मैं जल्दी से कुछ जाती हूँ। तो वो बच्चों को उठाने जाती हैं, बच्चों के कमरे में, बच्चों के कमरे में एक बालकनी है, वो बालकनी में देखती हैं एक औरत और एक छोटा, वही छोटा बच्चा खड़े हुए हैं, उन्हें मतलब ऐसे I don't two seventy degree वाली मुंडी पे उन्हें देख रहे हैं एंड वो नीचे कूद जाते हैं।
और तेरी
एंड मामी ने अपना गाड़ी की चाबी उठाई, दोनों बच्चों को लिया, वहां से निकल गई। उस घर की कोई चीज़ उन्होंने ली नहीं, सब छोड़ दिया। दो दिन के अंदर वो फ्लैट मूव किया।
खाली कर दिया।
तब उसके बारे में रिसर्च करी तो पता चला कि कंस्ट्रक्शन के टाइम पे एक माँ और बेटा वहाँ से नीचे गिर गए थे।
अरे भाई साहब, भाई ये तो अलग ही कहानी है यार।
तो अब वो फ्लैट बंद पड़ा है आप मतलब क्या सीन है उस फ्लैट का?
उस फ्लैट का पहले तो बहुत गलियाया उन्होंने, जिस भी ब्रोकर और बिल्डर से लिया उन्होंने, तो बहुत लड़ाइयाँ हुई। फिर उसके बाद I think वो अब ओपन में आ गया है, बट I don't know अब उसमें क्या हो रहा है कि क्या नहीं हो रहा, बट होगा कुछ तो चल ही रहा होगा मतलब
वो फ्लैट कौन से अपार्टमेंट में था बता दो, वहाँ लोग नहीं।
एड्रेस हमें ना भेज देना, इन तीनों दोनों को लेके जाऊंगा।
I think. But जाना
मैं तो फिर भी चल लूँ, तू नहीं घुस सकता उस फ्लैट में।
भाई मैं नहीं जाऊंगा यार।
भाई सही में यार लग जाएंगे यार।
तो वो सोच के मतलब वो क्या एक एक्सपीरियंस है, अलग एक्सपीरियंस।
गलत ही सीन है यार।
एंड वो जब ये सब हो गया तब उन्हें बच्चों की सारी बातें सच लगने लगी।
हाँ
बच्चे कहने लगे आप तो वहाँ थे, आप तो यहाँ थे, आप तो वहाँ थे।
हाँ
मम्मी कह रही है मैं तो नहीं थी कहीं।
भाई ये तो सीधा सीधा वो है, भूत है और क्या है।
सही हाँ ये तो इसको तो ये भी नहीं कह सकते कि भूत नहीं है या मैं विश्वास नहीं करता या कुछ भी भाई।
हाँ मतलब वो तो कह ही नहीं सकती हैं अब।
हाँ
तो it is उनके लिए तो पूरी जर्नी हो गई कि एजुकेशन, इतना एजुकेटेड इंसान जो बिल्कुल नहीं मानता इन सब चीज़ों में, उसने एक्सपीरियंस किया खुद से।
अब ठीक है वो जो आपके रिलेटिव है।
अब ठीक है, बुखार खत्म उसका,
अब तो वो कहीं और ही रह रहे हैं ना।
अब वो कहीं और रहना है बॉम्बे में, लेकिन बिल्कुल सही है सब।
वह इसे भूलते नहीं होंगे वो ये मोमेंट कभी जैसे हो गया।
कभी नहीं बोलेंगे यार, कभी नहीं बोलेंगे। अभी भी Podcast देख, देखेंगे अगर तो फिर मुझे फोन आएगा कि भाई तू सबको क्यों सुनाया जा रहा है ये कहानी।
भाई आपने वो ट्राई किया कभी स्कूल में जो हमारे अफवाह थी पता नहीं क्या थी कि रात में जाओ बाथरूम शीशे के सामने खड़े हो और ब्लडी मैरी बोलो और फिर तो पक्का होगा कुछ ना कुछ।
ब्लडी मैरी
वो ट्राई मारा है क्या कभी?
मैंने किया है, मैंने ट्राई किया है, मेरे साथ कुछ नहीं हुआ, लेकिन बहुत सारे किस्से हैं जिस जिन लोगों के साथ ऐसा हुआ है।
भाई जैसे आप कंटेंट प्रोड्यूस भी करते हो और हर मंडे एक कहानी आती है और रिसर्च भी करते हो, तो कभी रिसर्च करते हुए ऐसा कुछ आपने सुना या जाना कि भाई ये क्या चीज़ है यार, मेरा दिमाग घूम गया, कुछ कभी फट गई हो कि भाई इस जगह जाना है या कुछ ऐसा किसी जगह से रिलेटेड कोई बात हो?
तो एक अभी बहुत रिसेंटली एक कहानी आई थी, किसी एक सब्सक्राइबर ने भेजी थी, पुणे के आसपास की एक लड़की है, करीब सोलह सत्रह साल की लड़की थी, उसने भेजी थी। तो उसके साथ हुआ है किस्सा जो मतलब मेरे ऐसे एकदम दिमाग के होश उड़ गए कि ये क्या है और ये कैसे हो सकता है।
उसके साथ हुआ ये खुद।
तो आ, वो व्लॉगर थी, फूड व्लॉगिंग करती थी थोड़ी बहुत आ, आसपास में, पुणे के आसपास के एरियाज़ में, मतलब पुणे के पास ही कहीं रहती थी वो, एग्जैक्टली मुझे याद नहीं आ रहा कि कहाँ, बट वो जाती थी व्लॉगिंग वगैरह करने। तो एक दिन उसे एक इनवाइट आया उसके इंस्टाग्राम वगैरह पे कि आपको यहाँ यहाँ आ सकते हो क्या। तो फिर एक बेकरी का नाम था, दिलखुश बेकरी टाइप्स, एक बेकरी का नाम था। तो थोड़ा सा उस जहाँ वो शहर में रहती थी वहाँ पे भी आउटस्कर्ट्स में थी वो बेकरी। तो उसने कहा कि हाँ ठीक है मैं आऊँगी, मैं क्योंकि नई नई व्लॉगर है वो, उसने कहा बिल्कुल जाते हैं, जहाँ पे भी इनवाइट आ रहा है तो जाया जाए। एंड उसके बाद उस दिन उसके छोटे भाई का स्कूल भी था, तो उसे पिक करना था उसे छोटे भाई को। तो वो उसने कहा कि मैं छोटे भाई को स्कूल से पिक करते हुए ही उस बेकरी में चली जाऊंगी। तो वो लड़की उस बेकरी में गई। बेकरी बहुत सुंदर अच्छी, जैसे आजकल एकदम फैंसी बेकरीज हो रही हैं सब, अच्छी अच्छी पेस्ट्रीज, ये सब सारी चीज़ें हो रही हैं। एंड जब वो वहाँ पे जा रही है तो आ, उसका छोटा भाई कह रहा है कि मुझे बहुत, वो छोटा भाई इज़ सेवेंथ एट्थ क्लास में, वो कह रहा है कि मुझे अजीब सा लग रहा है दीदी, मुझे बहुत ऐसे उल्टी जैसा फील हो रहा है एंड uh, मुझे अच्छा नहीं लग रहा यहाँ पे। कहती है अरे यार अभी तो मुझे, मैं आई हूँ यहाँ पे तो थोड़ी देर बैठ जा। तो कहते हैं कि जो ओनर्स होते हैं एक बूढ़े अंकल आंटी हैं और कोई नहीं है वहाँ पे, मतलब और कोई भी नहीं है, ना कोई कस्टमर है, ना कोई ना कोई वर्कर है, सिर्फ एक बूढ़े अंकल आंटी हैं। वो कह रहे हैं हम ही देखते हैं सब, हमारी ये बेकरी है, पेस्ट्री शॉप है। तो वो कहते हैं कि हमारा एक प्ले एरिया है यहाँ पे बच्चों के लिए, तो आप अपने भाई को इधर आप खेलने के लिए भेज दो और मैं आपको फिर वो सब दिखाता हूँ पेस्ट्रीज हमारी क्या क्या है। कहती है ठीक है चल तू खेल वहाँ पे। वो कहता है नहीं मुझे नहीं जाना दीदी, वो ज़बरदस्ती भेज देती है। तो उसे जा खेल, मैं इतने रिकॉर्डिंग विकॉर्डिंग करती हूँ अपनी। तो वो रिकॉर्डिंग वगैरह शुरू करती है, उसका फ़ोन एकदम से बैटरी ख़त्म और स्विच ऑफ हो जाता है फ़ोन। तो वो कहती है कि चलो मैं चार्जिंग पे लगाती हूँ इतने फ़ोन, तो वो चार्जिंग वार्जिंग स्लॉट ढूंढती है, वहाँ पे चार्जिंग पे लगाती है अपना फ़ोन और उसके बाद वो वहाँ पे बैठ जाती है कि अंकल कहते हैं कि चलो तब तक मैं तुम्हें खिलाता हूँ अपने, हमारी स्पेशलिटी है। तो वो उससे पूछते हैं तुम नॉनवेज खाती हो? वो कहती है हाँ मैं खाती हूँ नॉनवेज। तो पहले पेस्ट्रीज़ खिलाते हैं बड़ी अच्छी अच्छी, बहुत टेस्टी चॉकलेट पेस्ट्रीज़ और ये सब। फिर एक मीट पैटी खिलाते हैं उसे, वो आ, वो वो तो खा के पागल हो जाती है क्या टेस्टी है और ये कितनी अच्छी है। तो वो कहती है कि चलो ये वाली पैटी मैं अपने भाई को भी खिलाती हूँ। अब वो भाई के पास जाती है उस एरिया में, तो वो भाई होता नहीं है किड्स प्लेइंग एरिया में। एंड uh, फिर वो ढूंढते ढूंढते किचन में जाती है, तो किचन में वो देख रही है कि एक uh, लाल कलर का कुछ पड़ा हुआ है और उसे काट काट के वो उस पैटी के चीज़ों में भर रहे हैं सामान, मतलब कीमा कीमा या जो भी,
मतलब काटते ही मतलब अच्छा।
फीलिंग टाइप कर रहे हैं।
हाँ फिलिंग टाइप भर रहे हैं।
अनकुक्ड एकदम कटा हुआ।
हाँ हाँ हाँ।
अच्छा।
तो अब वो वो जो चीज़ है वो कलेजी है, बेसिकली दिल है,
हाँ।
ठीक है। एंड वो कहीं अपना भाई नहीं मिल रहा है उसे, और वो देख रही है कि वो दिल से काट काट के मीट पैटीज भर रहे हैं, और वो परेशान उसकी, मतलब वो देख के एकदम से चीख निकलती है। और वो जो बूढ़ा बूढ़ी हैं वो दोनों उसे देखते हैं ऐसे नज़र उठा के कि अच्छा लगा तुम्हें मीट पैटीज और चाहिए, और वो वहाँ से निकलने लगती है। और जब वहाँ से वो निकल रही है, निकलती है, भागती है वहाँ से कि फक ये क्या है, लेकिन अपना भाई को भी ढूंढ, हाँ तो उसे डर लगता है, वो गाड़ी में जाती है, उसे समझ में नहीं आता क्या है। अब वो गाड़ी में बैठी है अंदर, बाहर निकल के एकदम से उसे डर लग रहा है पीछे से वो दोनों आएंगे, कुछ हो रहा है उसके साथ। यहीं पे वो देखती है कि कुछ पांच छह छोटे बच्चों ने उसकी गाड़ी घेर ली है और वो सब हाथ से उसे कोशिश कर रहे हैं बुलाने की। तो वो डर जाती है, वो वहां से गाड़ी चलाती है, उसका गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है, वो हॉस्पिटल में होती है, भाई उसका उस दिन से लापता है, ठीक है। उसके बाद जब वो अपने पापा मम्मी को बेकरी के बारे में बताती है तो बेकरी तक जाते हैं वो लोग, वहां पे कुछ नहीं है, वो खंडर है, there is no bakery there, ठीक है। आसपास लोगों से पता किया तो पता चलता है कि यहाँ पे एक बेकरी हुआ करती थी जिसके ओनर थे एक हस्बैंड वाइफ, और वो बच्चे खाते थे, और उन्होंने सुसाइड कर लिया था उस बेकरी के अंदर,
और तेरी।
और इस
ये क्या
और वो बच्चा अभी तक मिसिंग है।
तो ये तो I am sure अगर मिसिंग है तो न्यूज़ वगैरह में आया होगा और पूरा एकदम
और आर्टिकल भी होंगे इस bakery
I think I think
डाल
के कहीं।
so, I think so.
सकते हैं आर्टिकल इसके।
लेकिन क्या है, कितना इस, मतलब ये एक कहानी आई थी जिसने एकदम दिमाग मेरा घुमा दिया था।
ओ भाई।
मैंने जो इंस्टाग्राम पे मैसेज आया इसके मैंने पूछा
तो उसकी इंक्वायरी हुई होगी फिर इंस्टाग्राम पे जो मैसेज आया कहाँ से आया कौन है।
वहाँ कहाँ से आया, वो सब
आपने देखे थे, थे आर्टिकल?
इंस्टाग्राम पे वो मैसेज ही नहीं है। और वो बच्ची कहती है कि मैं कुछ, मतलब मुझे नहीं समझ आता कि मैं क्या कैसे इसको कॉम्प्रिहेंड करूं या फिर मैं बताऊं आपको, आप मानोगे नहीं मेरी बात। और पहले तो मैंने मानी भी नहीं, मैंने भी उससे दस सवाल पूछे, लेकिन ये
नहीं जब भाई मिसिंग हो गया फिर तो कुछ तो फिर तो है ना मतलब कुछ तो हुआ है।
कुछ तो कुछ तो अजीब है। और मतलब जब इतना हो गया कि उस देख एक बार को अगर वो कहती कि हाँ ये सब है, लेकिन अगर उस जगह पे जाके लोग अगर कह रहे हैं कि हाँ बेकरी थी और ऐसे था, तो तो ये तो बहुत ही डरावना है ना। क्या वो मतलब उस दिन उसके भाई का दिल वो खा रही थी मीट पैटी में,
तो गलती सीन है यार।
क्या था ये मतलब?
तो दिमाग खराब कर देने वाली बात है। ऐसी एक एक बार मैं टॉक शो कर रहा था डिस्कॉर्ड पे और बहुत बढ़िया चल रहा था, ऐसे फन कॉन्वर्सेशंस कर रहे थे हम लोग, अच्छी बातें कर रहे थे एंड एकदम से एक लड़की आई और उसने कहा कि जो आपकी कहानियों में होता है मैं उसके साथ बहुत रिलेट करती हूँ क्योंकि मेरे साथ हर दिन वो सब चीज़ें होती हैं। और हाँ, मुझे कोई मतलब ऐसे नोच देता है, मुझे ऐसे लोग दिखते हैं, मरे हुए लोग दिखने लगते हैं, ये सब होता है। और आज मैं, और फिर एकदम से उसने ऐसा बोला कुछ, मेरी फट गई, मतलब फट गई कि वो कहती कि आज मैं सुसाइड करने वाली हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगा आप लोगों से बात करके आखिरी बार। और उसने फ़ोन काट दिया, मतलब डिस्कॉर्ड से ड्रॉप हो गई वो। मैंने डिस्कॉर्ड के एडमिन को कहा कि भाई जल्दी से उसे बात बात कर, क्या है जो भी है बात बात करें। और वो कहीं मतलब उसके बाद कुछ ना फ़ोन उठाया ना कुछ, गायब। अब मैं, मेरे दिमाग में भी ये दिमाग अभी एकदम से याद आया मुझे ये ये सब सारी चीज़ें हो रही हैं। अब वो क्या है, कौन लड़की है, क्यों ऐसा कर रही है, तो वो मेरे मज़े ले रही है या फिर <laughs> सच में
हो सकता है, हो, मज़े ले रही हो सकता है जस्ट फॉर द अटेंशन, या फिर रियल भी हो सकता है, कुछ कहने
कुछ कह नहीं सकते भाई इसमें तो।
हाँ, मतलब अगर और कुछ उसे चाहिए था अटेंशन या ये सब तो फिर बात करती रहती ना, गायब कहाँ हो गई। आ, एक डाउ हिल करके एक जगह है वहाँ पे, दार्जिलिंग के पास करसोंग करके एरिया है, वहाँ पे है। तो वहाँ पे ये तो रियल है, ये तो बहुत इसके ऊपर इंटरनेट पे चीज़ें मिलेंगी।
ये भी रियल किस्सा है?
यहाँ पे एक विक्टोरियाज बॉयज़ स्कूल भी है जहाँ पे लोग मतलब स्कूल के बच्चे बच्चों ने भी सब मानते हैं कि हाँ कोएग्जिस्ट करते हैं उस भूत के साथ। वहाँ पे रात में लोग बच्चे निकलते नहीं हैं बाहर, उन्हें अलाउड भी नहीं है। एंड uh,
स्पेशली बच्चे या लोग इन जनरल।
मतलब बच्चे ही है ना, स्कूल है, स्कूल ट्वेल्थ तक का बोर्डिंग स्कूल है, हाँ हॉस्टल टाइप है, तो इसलिए अलाउड नहीं है।
अच्छा अच्छा, हॉस्टल टाइप।
ये रस्किन बॉन्ड एक जो राइटर हैं उन्होंने भी इसके बारे में लिखा हुआ है। तो एक बच्चा निकल गया अपने दोस्त के साथ कि हम मस्ती करेंगे रात में, आज घूमेंगे फिरेंगे, एंड एकदम से वो एक अलग हो गए, मतलब दोनों खो गए आसपास, वो कोशिश कर रहे हैं ढूंढने की एक दूसरे को, और उसे लगता है कि कोई मतलब एकदम से उसे आती है कदमों की आवाज़, पत्तों पत्तों होते हैं ना, सूखे पत्तों पे चलने की टक, मतलब तड़ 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 सी थो, थोड़ी आवाज़ होती है, तो उस पर वो चल रहे हैं, चल रहा है, चल रहा है, कोई उसे लग रहा है पीछे पीछे भी आ रहा है, वो जैसे रुक रहा है वो भी आवाज़ भी रुक रही है, वो चल रहा है तो आवाज़ भी चल रही है, धीरे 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 साया जैसा कुछ बनने लगता है उसके सामने, एंड वो फिर उससे छुप जाता है जाके कहीं। आ, कुछ देर देखता है इधर उधर कोई नहीं है, ठीक है, और फिर जैसे ही वो निकलता है बाहर उस पेड़ से, उसके सामने एक साया सा खड़ा है, मतलब एक इंसान जैसा लग रहा है, उसने हुडी पहनी हुई है और उल्टा खड़ा है उसके सामने, मतलब ऐसा नहीं है कि टू फेसिंग है, और वो डरा हुआ है वहां पे कि क्या हो रहा है ये। तो अब उसने जैसे ही आ, उसके कंधे पे हाथ रखा, भैया कौन हो तुम, या वो घूमता है और देर इज नो फेस,
बॉडी इंसान की है, बॉडी इंसान जैसी,
हाँ बॉडी इंसान जैसी।
और हुडी कैसे हुडी मतलब वो
फेसलेस गोस्ट। हुडी है, अंदर काला है सब, कुछ नहीं है।
अच्छा अरे तेरी।
वो मतलब उसे देख के ऐसे डर गया और भागा वहां से। तो और ये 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 एक किस्सा रिपीटेडली बहुत लोगों के साथ हो चुका है।
और वो नुकसान नहीं करता पर किसी।
वो वो नुकसान नहीं करता किसी को।
अच्छा।
हो सकता है कोई साला प्रैंकस्टर हो, बकचोदी कर रहा है।
लेकिन यार इतने सालों से <laughs> इतने सालों से
भाई लेकिन मुंडी तो दिखेगी। मतलब मुंडी तो दिखेगी हुडी में। ये भी तो है।
मतलब कुछ कर सकता है, लेकिन इतने सालों तक एक ही प्रैंक कर रहा है बेचारा जंगल में अकेला।
और किसी को मार भी नहीं रहा ना कुछ कर रहा।
<laughs> इसकी तो बहुत ज़्यादा डॉक्यूमेंटेड चीज़ें हैं, मतलब जैसे हार्म इस सेंस में हो जाता है कि बुखार बहुत तेज हो जाता है, तबीयत लोगों की बिगड़ जाती है, वो सारी चीज़ें वो हो जाती हैं लोगों के साथ। तो चक्कर वक्कर आ गए, मतलब दो तीन दिन तक तुम उठ ही नहीं पा रहे हो, उस तरीके का चीज़ हो जाती है।
भाई जैसे आप भी रिसर्च करते हो, आपने कभी ये इस तरीके से फेस किया, बुखार हो गया, उठ नहीं पा रहे, ये सब चीज़ें अपने,
और कभी बचपन में जैसे ग्रेवयार्ड वगैरह गए हो वहाँ,
उसके बाद ये ऐसे इफेक्ट्स आपने अपनी बॉडी पे देखे हो या हो गए हो?
एक टाइम था जब ये सब होता था, फिर उसके बाद ख़त्म हो गया, लेकिन जब होता था तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस फील होके ना मेरे को उल्टियाँ बहुत हुई हैं ऐसी जगहों पे। तो आपके पेट में एकदम से बहुत तेज़ दर्द उठेगा और आपको एकदम से मतलब कुछ आपको समझ में नहीं आएगा कि क्या हो रहा है। जैसे पहाड़ों पे होता है ना कि आपको एल्टीट्यूड सिकनेस हो जाती है और आपको उल्टियाँ हो जाती हैं, तो उस तरीके का कुछ वहाँ पे एक एनवायरनमेंट बनता है जहाँ पे ये सब हो चुका है, फीवर भी हो चुका है, ये सब चीज़ें हुई हैं।
भाई इस प्रोफेशन में आप हो, ये सब जो आप कर रहे हो, आपके मॉम डैड बोलते नहीं है? मतलब थोड़ा पर्सनल क्वेश्चन है कि भाई ये तुम क्या कर रहे हो और ये सब मत करो या फिर डू समथिंग एल्स, बहुत चीज़ें हैं।
आ, बोलते हैं मतलब मॉम डैड तो ठीक है, मॉम को भी हॉरर पसंद है तो मॉम इज़ ओके. पापा थोड़ा डरते हैं बट बोलते नहीं है कुछ, आ, उनके लिए कि चलो एक बिजनेस आ गया तो सही है।
ये पहली बार सुन रहे हैं, माँ को अच्छा लग रहा है और डैड डर रहे हैं।
मतलब अब आप वैसे इन्वेस्टिगेशन करने तो नहीं जाते ना कि जाके देखते, अब तो बस कंटेंट ही बनता है ना।
नहीं इन्वेस्टिगेशन करने नहीं इन्वेस्टिगेशन करने जाते हैं अब।
मैं वैसे कह रहा हूँ कि ग्रेवयार्ड जाना, ऊर्जा बोर्ड करना, वहाँ जाके हम घर में नहीं
यार तब तो बताते भी नहीं थे ना,
थोड़ी रिस्की चीज़ तो है भाई।
तो दसवीं ग्यारहवीं की बात।
बताते भी नहीं थे ये सब। ये सब ये किस्से जो अभी मैं बता रहा हूँ फिफ्थ क्लास वाले, ये मम्मी को अब पता चल रहे हैं कि ऐसा भी था बेटा, ये तो तब
हाँ।
अरे।
तो पता भी नहीं था ना ये सब। रिश्तेदार बोलते हैं कि क्या कर रहे हो ये, मैंने कहा भाई ऐसा ही है, अब
हाँ।
पैसा बन रहा है इससे मेरा।
पैसा बन रहा है, अच्छा चल रहा है, कहानियां सुनाना पसंद है, लोग सुनना चाहते हैं, कितने सारे लोग हैं जो हॉरर की कहानियां सुनना चाहते हैं।
भाई कुछ और बताओ जो आपके साथ या आपके जानने वालों के साथ हुआ हो, कुछ बहुत और क्रेजी बढ़िया जो बहुत
मैं मैं कुछ कुछ कहानियां सुनाता हूँ जो अब इंजॉय करेंगे लोग। जैसे एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा किस्सा हुआ था, दो तीन तुम्हें बताता हूँ ऐसी किस्से।
हाँ।
तो एक करणप्रीत कौर नाम की एक औरत थी, जलंधर में रहती थी। ये आ, मेरी आंटी की दादी टाइप्स थी एक, तो वेरी क्लोज फ्रेंड्स, और बिल्कुल मतलब ऑथेंटिक किस्सा है ये और बहुत ही एक्स्ट्रा इंटरेस्टिंग किस्सा है ये। तो करणप्रीत कौर नाम की उनकी दादी की डेथ हो गई थी। सुबह उनका सब लोग आते हैं ना कि डेथ हो गई तो घर पे आ रहे हैं सब लोग, तो जलंधर में तीन घर छोड़ के उनके एक और करणप्रीत कौर रहती थी। वो आई सुबह, वो कहती कि अरे ये क्या हो गया, कल रात में मेरे सपने में यमराज आए, यमदूत आए और मुझे लेके यमराज के पास गए। और फिर मैंने कहा, मतलब उन्हें जिस करणप्रीत कौर को लाना था मैं वो नहीं थी, तो मैं सुबह उठ गई और ये चली गई।
अरे तेरी, अरे।
भाई ये ऐसा किस्सा ना एक, भाई ऐसा ही मेरी मॉम की कोई रिलेटिव थी पंजाब में, उनके साथ ऐसा हुआ कि वो मतलब मम्मी बताती हैं ऐसा हुआ, खुद वो थी नहीं वहाँ पर, बट जिनके साथ हुआ था वो उन्हें जानती हैं।
ये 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 क्या किस्सा है?
तो ऐसा हुआ था कि उनकी डेथ हुई, उनको शमशान घाट ले गए, वो डेथ बेड पर है। तो ना एकदम से उनके कोई रिलेटिव आए, तो पंजाब में ऐसा होता है अरे जयपुर वाले आ गए, जयपुर वाले आ गए, तो ऐसा हल्ला हुआ कि अरे जयपुर वाले आ गए, जयपुर वाले आ गए।
हाँ।
तो एकदम से लाश खड़ी हो गई डेथ बेड से, और ये रियल है कि जयपुर वाले आ गए, कहाँ है, और एकदम से खड़ी हो गई।
<laughs>
और वो उनके साथ भी सेम हुआ, और वो लिटरली बता रही कि मैं वहाँ थी, वहाँ लाइन लगी हुई थी कि वहाँ पर बोला कि आपका नंबर अभी नहीं है, ये गलती से आ गए, इन्हें वापस भेजो। वो पूरा डिस्क्राइब करते हैं कि भाई वहाँ पर ऐसा ऐसा था, वहाँ पर यमराज था, वहाँ पर एक गेट था जिसमें एक लाइन थी, वहाँ पर ये था कि अभी आपका नंबर नहीं आया है, अभी आप वापस जाओ, ऐसा। तो ये तो मैं अभी रिलेट कर पा रहा हूँ, ये किस्सा मेरे को भी बताया था,
ये तो मतलब ये ये सब क्या,
एक तरीके से आफ्टर लाइफ जी देख ली भाई उन्होंने।
हाँ, और वो ऐसा लगता है उन्हें सपना आ रहा है, मतलब
पता नहीं क्या था
लेकिन ये तो ये तो ये सपना कंसीडर नहीं कर सकते जो इसने बताया।
भाई। ये तो दो तीन मतलब कुछ टाइम बाद वो खड़े हुए
पता है तो भाई कितने घंटों तक होता है, फिर वहां तक जाते हैं।
उसी कुछ टाइम।
मतलब हाँ वैसे ही हो गया ना। अब रात में वो कितनी देर तक स्टेट ऑफ डेड में थी किसी को क्या पता, क्योंकि वो सुबह उठी तो ठीक उठी।
भाई कोई ओल्ड मनाली का किस्सा है बढ़िया।
हाँ, कोई वो एक ओल्ड मनाली का भी किस्सा है। तो आ, दो लौंडे थे एकदम हमारे टाइप के, तो वो जा रहे थे मनाली के छुट्टी मनाने, मनाली जाएंगे। And I I think June July का ही टाइम था और बहुत भयंकर बारिश थी रास्ते में, इतनी भयंकर बारिश थी कि विजिबिलिटी क्लियर नहीं हो रही थी। तो और तब उस एक हफ्ते दो हफ्ते से बारिशें बहुत चल रही थी। तो उन्होंने गाड़ी एक साइड में लगा ली चाय वाय पीने के लिए कि अब देखते हैं थोड़े रुकेगी तो जाएंगे आगे।
तो चाय वाय पी रहे हैं वो गाड़ी के अंदर आराम से, एकदम से टक टक होती है उनके शीशे पे, और वो देखते हैं कि एक बहुत ही सुंदर लड़की वाइट साड़ी पहने, आ, मतलब बहुत ही सुंदर लड़की कह रही है लिफ्ट के लिए, क्या आप मुझे वहाँ तक छोड़ देंगे क्या? तो दोनों खुश कि भाई आज तो सीन सेट है, कुछ बात बात करेंगे, सुंदर लड़की मिल गई है। तो वो बिठा, मतलब एक जो ड्राइवर होता है दोस्त जो होता है वो कहता है कि नहीं यार छोड़, ऐसे किसी को नहीं बिठाते, लेकिन उसका बगल वाला जो दोस्त है जो साथ में बैठा है पैसेंजर सीट पे, वो कह रहा है यार चलना।
वो इतना सख्त नहीं था, वो ड्राइवर सख्त था।
हाँ, वो कह रहा है वो पिघल गया। <laughs> वो वो पिघल गया। तो वो लड़की बैठ गई पीछे और वो लोग चलाने लगे आगे। अब धीरे धीरे आगे वो जा रहे हैं, जा रहे हैं, जा रहे हैं, एंड एकदम से आ, वो रियर व्यू मिरर में देखता है ड्राइवर, रियर व्यू मिरर में देखा तो वो लड़की उनको घूर रही है, दोनों को घूर रही है, एंड उसकी आंखें लाल हैं, ठीक है, मतलब वो आईबॉल्स नहीं, पूरी पूरी आंखें लाल हैं। तो वो एकदम से झटके से गाड़ी रोक देता है, कह रहे ये क्या हो रहा है, ये ये क्या है। फिर वो मतलब ऑब्वियसली बोलता नहीं है, अपने दोस्त को कहता है कि एक बार देख और क्या है ज़रा सिंगर। और दोस्त के ना सर में एकदम से बहुत तेज़ दर्द शुरू हो जाता है, बहुत तेज़ दर्द हो रहा है उसके दोस्त में, ठीक है। अब वो कहता है कोई नहीं चल आगे तक चलते हैं, देखते हैं कुछ होता है तो। और बारिश है बहुत तेज़, अभी भी बारिश हो रही है तेज़, विजिबिलिटी कम है, ठीक है। वो जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है आगे, एकदम से वो लड़की जो उसके पीछे रियर व्यू सीट पे बैठी थी वो उसकी गाड़ी के आगे है।
और तेरी वो
और ऑब्वियसली अगर एकदम तुम्हारे कोई सामने आ गया तुम मोड़ोगे मोड़ोगे और वो गाड़ी ठुकी,
ओ भाई।
मतलब ऐसा ऐसा स्केरी। और वो पीछे देख रहे हैं कहीं कुछ है ही नहीं, कुछ आसपास, मतलब कोई लड़की है ही नहीं। और फिर पता चल रहा है कि वहाँ के आसपास लोगों से कि एक लड़की की ऐसी लिफ्ट मांगने थी और वो हफ्ते भर पहले किसी गाड़ी ने उड़ा दिया उसे, बारिश में खड़ी लिफ्ट मांग रही थी वो,
वो बच्चे ठीक थे बाद में लड़के।
वो बच गए मतलब।
बच गए।
भाई हाँ वहां पे तो सुना है ऐसा होता है पहाड़ों की सड़कों पे तो।
ओल्ड मनाली रोड के हैं भाई।
भाई ये कितना क्रेजी है यार, ये क्या है भाई?
और एक एक किस्सा ऐसी गाड़ी का,
भाई ये हमारे साथ हो गए तो हम तो भाई
भाई मैं तो रात को ना करूँ कभी ट्रेवल, पहली बात तुम्हें बताऊं अगर।
अबे कर लेंगे, अरे सुन कर लेंगे, बैठाएंगे नहीं किसी को, बैठाएंगे नहीं, कर लेंगे
और दिन में होता नहीं ये सब तो। पागल तो नहीं है
बारिश में गीली लड़की छोड़ो, सूखी लड़की भी नहीं पकड़नी कोई, हम नहीं बिठा रहे किसी को भाई।
भाई। एक तो रात को कभी ट्रैवल ही मत करो, सौ दिक्कतें आती है।
और भाई पहाड़ों में बहुत रिस्की भी है यार, सही।
भाई। अब समझ गया मैं घर वाले क्यों बोलते कि सुबह निकलो भैया, अब समझ गया मैं।
लेकिन हमको तो वाइब भी चाहिए ना, वाइब तो पापा रात में आएगी ना, वाइब
हाँ भाई
चलो बाइक ले लेना, लेकिन क्या करना है, पिघलना नहीं।
पिघलना नहीं है।
हाँ पिघलना।
और भाई गाड़ी में चलेगी सिर्फ हनुमान चालीसा।
हाँ
ऐसी सिचुएशंस में तो हाँ।
चलो ये तो कहने की बात हो गई, चलेगी तो खैर।
भाई रात को तो ट्रैवल ही ना हो देख।
ऐसे मेरे एक पापा के फ्रेंड के साथ हुआ था, वो उन्हें दिवाली के दिन he had to go for some event and वो दिल्ली कैंट एरिया से पास होना था उन्हें। एंड uh, वो जा रहे थे, फैमिली थी पूरी, मतलब फैमिली नहीं थी पूरी, हस्बैंड वाइफ थे एंड ड्राइवर था, ठीक है। और दिल्ली कैंट रोड पे तुम लोगों को पता है एक बड़ी फेमस एक किस्सा है कि एक सफ़ेद कलर की औरत है जो लिफ्ट मांगती है आपसे।
हाँ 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 हाँ।
तो वो अब उस रास्ते पे जा रहे थे, वो सेम सेम रोड पे उस रास्ते पे जा रहे हैं, ठीक है। अब उन्हें इसका आइडिया नहीं था कि ये किस्सा या ऐसा कुछ है वहाँ पे। तो वो देख रहे हैं कोने में एक लड़की खड़ी हुई है और रात का टाइम है, दिवाली का टाइम है, सफ़ेद कलर की साड़ी में खड़ी है एंड उस वो जा रहे हैं, वो हेल्प कर देते हैं, कहीं पूछ लेते हैं। तो वो रोकते हैं उसकी गाड़ी के आगे, मतलब उस लड़की की गाड़ी, लड़की के सामने गाड़ी रोकते हैं, उससे पूछते हैं वो कि मतलब उसके तो बाल बिखरे हुए हैं सारे, लाइक चेहरे पे पूरे बाल हैं। वाइफ कह रही है कि अरे चलो ना, आप क्या यहाँ पे क्यों रुक गए हो? कहते नहीं नहीं रुको एक मिनट पूछ लेते हैं कौन है क्या है, हेल्प कर देते हैं। तो वो पूछ रहे हैं कि हाँ मैडम आपको जाना है कहीं? वो कुछ कुछ रिस्पॉन्स नहीं आ रहा। अरे मैडम, हम्म, कहते नहीं। तो फिर वो कहते चलो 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 चलो। तो ड्राइवर से कहती हैं वो चलो चलो, वो चलने लगते हैं आगे, ठीक है। अब आइडली लड़की वहाँ पे पीछे अगर वो देखते हैं तो होनी चाहिए थी, वो पीछे देख रहे हैं नहीं है, ठीक है, वो चल रहे हैं। अचानक से ड्राइवर की चीख निकलती है। ड्राइवर देखता है रियर व्यू मिरर में वो उसके पीछे पीछे आ रही है गाड़ी के स्लांट, मतलब एकदम साथ में चल रही है, पीछे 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 फ्लोट करती हुई आ रही है और स्पीड पे आ रही है। और ड्राइवर का एकदम दिमाग खराब और वो अगेन पेड़ से जाके टकरा जाता है बिकॉज ऑफ दिस. वो लड़ वो सब लोग हॉस्पिटल में ही खुलती है फिर आंख उनकी और चोट वोट लग के सब बच जाते हैं। ड्राइवर को बहुत ज़्यादा चोट लगती है, लेकिन ये जेन्युइनली हुआ है दिल्ली कैंट में। मतलब एक इमेजिन कर
भाई एरिया मार्क कर लेते हैं, यहाँ जाएंगे नहीं।
तो मतलब वहां पे गाड़ी इमेजिन करो ना, गाड़ी चला रहे हो, कोई आपके साथ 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 ट्रैवल कर रहा है, मतलब क्या क्या हो रहा है ये।
दिल्ली कैंट पे तो बहुत सारे यंगस्टर जाते भी है रात को मजे लेने।
एक लास्ट किस्सा और सुनाता हूँ तुम्हें।
हाँ बताओ बताओ।
ये लखनऊ में मेरे एक रिलेटिव हैं, उनके साथ हुआ है। हाँ, मतलब अब वो इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उनके साथ ये हुआ है। तो आ, वो यूएस में थे एंड वो यूएस से उन्हें कुछ मतलब वो छोड़ के वापस इंडिया सेटल होना चाह रहे थे। लखनऊ में उनकी एक पुरानी प्रॉपर्टी थी एंड वो उन्होंने कहा कि मैं एक बार देख कर आता हूँ। फैमिली के साथ वो आ गए थे, फैमिली दिल्ली में थी। एंड वो कह रहे हैं मैं देख के आता हूँ क्या है, देख देखना है कि रहना है या बेचना है उस घर को या जो भी करना है। तो आ, अब वो वहाँ पे जा रहे हैं तो वो रेंट पे दिया हुआ था वो सब उन्होंने, एंड ज़्यादा उन्हें इन्फॉर्मेशन नहीं थी क्योंकि आ, कोई और संभालता था उनके बिहाफ पे उस घर को, तो उन्हें ज़्यादा आइडिया नहीं था कि क्या चल रहा है। ज़मीन है, घर पड़ा हुआ है पुराना, जैसे पूछता ही नहीं अपना हो गया। तो वो जाते हैं वहाँ पे, तो वो वहाँ पे बायर ढूंढ रहे हैं, वो लोग ढूंढना शुरू कर रहे हैं पहले, लेकिन अभी एकदम से उन्होंने शुरू नहीं किया, अभी घर की मरम्मत वगैरह वो सब चीज़ें करा रहे हैं। अब अकेले हैं वो पूरे बड़े से घर में। तो अब रात में आ, उनके साथ धीरे धीरे उनकी तबीयत, सबसे पहले I think यही होता है, तबीयत खराब होना शुरू हो जाता है, ये सिम्टम है या क्या है।
ये सिम्टम है बहुत का है।
तो तबीयत खराब होनी शुरू हो गई उनकी। उसके बाद उन्हें रात में ऐसा लगता था कि कोई उन्हें पुकार रहा है, रोज़ बुला रहा है।
अच्छा।
अब हो सकता है पुश्तैनी घर है, उन्हें लगा कि मेरे पूर्वज होंगे कोई शायद, जो शायद आवाज़ लगाते हों, तो उन्होंने इसे थोड़ा इग्नोर किया। फिर उसके बाद उन्हें रात में एक दिन ऐसा लगा अचानक कि किसी ने उनके पैर पकड़ लिए और वो हिल नहीं पा रहे हैं, उनके पैर जाम है बिल्कुल, और करीब मतलब एक घंटे तक ऐसा ही लगा उन्हें, और कुछ नहीं कर पा रहे हैं, वो हिल नहीं पा रहे हैं। तो उन्हें वहाँ पे तब तब थोड़ा सा चीज़ें वो होने लगी कि भाई ये क्या हो रहा है। हाँ, फिर रात में अब वो घर में अकेले हैं तो उन्हें लोग दिखने लगे घर के अंदर, कुछ अजीब अजीब से लोग जो इधर उधर घूम रहे हैं, इधर से उधर जा रहे हैं, फ्लैशेस अगेन, गया यहाँ से कोई, वहाँ से कोई वहाँ गया, किचन में कोई खाना बना रहा है, कुछ कर रहा है, बच्चे उतर रहे हैं सीढ़ियों से, तो ये सब ये सब चीज़ें होने लगी।
अच्छा इनकी एज क्या थी इस टाइम? ये बूढ़े ये भी खुद
ये होंगे फिफ्टी फिफ्टी टू के अराउंड, ठीक है। ये सब ये सारी चीज़ें हो रही हैं। एंड uh, अब वो फेसेस जो हैं वो एल्बम अपनी देख रहे हैं, पुरानी फैमिली एल्बम के, क्या वो फेसेस कहीं से मैच करते हैं जो उन्हें बार बार दिख रहे हैं, वो मैच नहीं कर रहे हैं कहीं से, कुछ नहीं हो रहा। एंड uh, ये चीज़ें और रेपिटेटिव होती चली जा रही हैं। वो फ़ोन कर रहे हैं कि मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा, तुम अपनी वाइफ को फ़ोन कर रहे हैं कि तुम आ जाओ यहाँ पे, फिर देखते हैं, या फिर मैं निकलूँगा यहाँ से। एंड वाइफ कह रही है अरे अभी ये सब इसका स्कूल वूल का मैं देख रही हूँ या काम वाम है पढ़ाई वढ़ाई का, तो अभी रुक जाओ, मैं थोड़ा आराम से आती हूँ। तो चलो ठीक है। अब एक दिन एक रात अगेन बारिश की रात, तेज़ बारिश हो रही थी। एंड तेज़ बारिश में वो आ, कुछ तो ख़राब हो गया उनका, तो वो बाहर आए वरांडा में, आंगन में अपने आए, और वहाँ पे एक बहुत ही बड़ा बरगद का पेड़ था, पुराना बरगद का पेड़। वो बरगद के पेड़ की टहनियाँ सी भी ऐसी लटकती सी होती हैं, जो थोड़ा वैसे ही तुम अगर बारिश में देखोगे उसे तो क्रीपी लगेगा वो बहुत ज़्यादा। एंड वो लाइटनिंग होती है अंधेरे में तो तुम्हें दिखती हैं चीज़ें, है ना।
हाँ।
तो आ, जैसी लाइटनिंग हुई तो वो देख रहे हैं कि जो घर में लोग उन्हें दिखते थे उन सबकी बॉडीज उस बरगद के पेड़ से लटकी हुई हैं, छह बॉडीज
जो घूम रही थी।
जो उनको दिखती थी घूमते हुए इधर से उधर, वो लटकी हुई हैं बॉडीज।
उनमें एक बच्चा भी था जो आप बता रहे थे, बच्चा आ रहा है।
हाँ बच्चे भी थे, दो बच्चे थे, मतलब दो बड़े थे और दो एक हस्बैंड वाइफ टाइप लोग थे। तो छह लोग एक फैमिली टाइप दिख रहा है उन्हें, लटके हुए हैं वो, मतलब लटके हुए हैं, आंखें बाहर हैं, ये उन्हें दिख रहा है, मतलब फ्लैशेस में दिख रहा है भाई, जो लाइट बिजली कड़क रही है उसमें दिख रहा है। एंड वो बिल्कुल यार, ये तो पूरा मूवी का सीन है।
ये तो एक मूवी का सीन लग रहा है मेरे को।
एंड भाई बारिश के टाइम पे लाइटिंग हुई, लाइटिंग में छह लाशें दिखी उन्हें ऐसे आ, मतलब फांसी सी टाइप लगी हुई और मतलब पेड़ से लटकी हैं, बरगद के पेड़ से, और वो देख के एकदम कांप उठे वो, मतलब फट गई उनकी, जैसे कहते हैं ना कि रूह कांप गई अंदर से, वो हो गया उनके साथ। एंड वो जल्दी से उन्होंने अपनी वाइफ को फ़ोन किया कि अब बस आ जाओ तुम, मैं नहीं यहाँ पे रह सकता, मैं सुबह ही सुबह निकल जाऊँगा यहाँ से, अंदर जाके वो करें। नेक्स्ट डे उनकी वाइफ लखनऊ पहुँची, लखनऊ में वो देख रही हैं घर के आसपास भीड़ जमा है, and he is exactly like he वो उसी तरीके से उस बरगद के पेड़ से लटके हुए मर चुके और आंखें बाहर हैं,
क्या बात कर रहे हो? अरे भाई।
बस एक ही उन्हीं की बॉडी है
उन्हीं की बॉडी है बस। एंड जब वो रिसर्च रिसर्च और ये सब मतलब आसपास पूछते हैं कि क्या है इस घर का ये वो ये वो, तो कोई कहता है तो घर तो कभी बिकने का था ही नहीं है, तो यहाँ पे तो एक
यार। उनको रात को निकल जाना चाहिए था, वो ऐसे क्यों कह रहे कि मैं रात यहाँ स्पेंड कर रहा हूँ, सुबह आ जाओ।
कहाँ जाएंगे
कोई भी कुछ भी करे तो तुम्हें डेड बॉडीज तुम्हें दिख रही है यार। ये
कि जहाँ सुसाइड हुई हो ना भाई, वहाँ कुछ ना कुछ सीन होता। मेरे दोबारा रोंगटे खड़े हो गए भाई।
साले कैसे बिल्कुल ही
अबे भाई इतनी रियल कहानी है यार ये।
भाई यार सही में भाई भाई उन्होंने भाई बरगद के पेड़ भाई यार ये तो भाई अलग ही सीन।
ये तो ये तो है। एंड मतलब तुम इमेजिन करो ना कि कैसे पॉसिबल है कि आप जिस चीज को देख रहे हो, मतलब जैसे अब अब इमेजिन करके तू उस घर में
भाई मैं तुरंत निकल जाऊंगा, कुछ भी करूंगा, वहां नहीं रहूंगा।
कहाँ जाएगा,
वहां वहां मैं रात मैं वहां पर रात नहीं स्पेंड कर सकता, कुछ भी कर लो।
महीने भर तक तेरे साथ ऐसे ही हो रहा है तो, तो पहले बार में ही निकल जाएगा ना, जिसने अगर इतना देख लिया आसपास।
हाँ वही मैंने कहा, मैं इसलिए करता हूँ उनकी एज क्या, अगर फिफ्टी ईयर्स के हैं तो वो वो उसको ये कह रहे हैं कि चलो मेरे पूर्वजों की आवाज़ आ रही है, वो उसको उस तरीके से ले रहे हैं।
हाँ
बट ये क्या हो गया यार?
पर भाई उस टाइम माइंडसेट जो चलता है ना वो तुम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि क्या है दिमाग में तुम्हारे, क्या करो।
मतलब जैसे ये ये बिल्कुल
भाई वो एनर्जी ना थॉट भी कंट्रोल कर लेते हैं, वो जाने नहीं देते,
प्रोबेबली हाँ ऐसा भी हो सकता है, इसलिए शायद ना निकले हो।
थॉट प्रोसेस भी कंट्रोल कर लेते।
मुझे तो ऐसा भी लगता है जैसे अब तुम जा रहे हो रोड पे, एकदम से ट्रक सामने आ जाता है तो तुम इधर उधर नहीं हिलते, तुम खड़े रहते हो, एकदम सुन्न पड़ जाते हो तुम,
हाँ समझ नहीं आता क्या करो।
भाई
समझ नहीं आता करो क्या। तो
भाई ये थॉट तो कंट्रोल हुआ ही है कि वो वहीं रहे, फिर वो भाई सुसाइड हुई है जिस तरीके से, भाई ये सब कंट्रोल्ड ही है आदमी भाई।
ये तो कंट्रोल्ड ही है और क्या, कंट्रोल्ड ही है।
भाई इसमें तो भाग ही नहीं सकता ना आदमी कहीं।
कैसे हुआ कैसे मरे कुछ पता ही नहीं।
भाई यार ये तो, ये वाला तो भाई अलग ही किस्सा लगा भाई।
एक जब बॉम्बे में मैं आईवीएम Podcast के लिए एक Podcast रिकॉर्ड कर रहा था, तो आईवीएम के I think सबसे ज़्यादा Podcast हैं और उन्होंने करीब हज़ार से ज़्यादा Podcast रिकॉर्ड करे होंगे। जब मैं Podcast रिकॉर्ड कर रहा था बीच में आ, उनका सिस्टम काम करना बंद कर गया और आ, जो हमारी रिकॉर्डिंग थी वो सब गायब हो गई, डिलीट हो गई अपने आप, मतलब। और वो फर्स्ट टाइम हुआ था उनके साथ, हज़ार Podcast से ज़्यादा कर चुके हैं, ऐसा कभी नहीं हुआ।
और सभी कैमरास के डेटा उड़े थे या एक कैमरा का डेटा उड़ा था?
तो कैमरास के डेटा थे, लेकिन रिकॉर्डिंग जो वीओ की रिकॉर्डिंग थी वो पूरी खत्म हो गई थी, आवाज़ खत्म हो गई थी।
मतलब आवाज़ नहीं आ रही थी।
वो वापस से फिर हमने
भाई हमारी है
भाई जल्दी जल्दी अब बिना देरी के इस Podcast को रैप अप करो।
भाई यार ये कुछ भाई भाई
लेकिन उसके बाद उसके बाद सब ठीक हो गया, किसी के साथ कुछ हुआ नहीं।
कोई भूत या चुड़ैल दोस्त तो नहीं बना रखी तुमने?
कोई आपकी पीठ पे तो नहीं बैठा, शीशे वीशे में देखना कहीं को
यार आजकल दर्द तो बहुत हो रहा है यहाँ पे कंधों में,
भाई तुम ही तो नहीं है पीठ में बैठने वाले कभी तो।
भाई तुम असली इंसान हो ना। <laughs>
या मैं जिन हूँ पता नहीं, हो सकता।
भाई ये जिन जिन करता रहता है, क्या पता आज आई गए हो जिन भाई।
भाई यार यार ऐसे मत बोल यार भाई, यार ये ऐसे मत करो भाई, हम भैया भोले आद, भोले भाले आदमी है।
भाई दोस्तों अब हमें नहीं पता ये क्या हुआ कैसे हुआ, पर हम फिलहाल इस Podcast को ख़त्म करके डेटा कॉपी करवाते हैं ताकि हम आप तक ये Podcast पहुंचा पाए। और अगर आपको ऐसी और मज़ेदार पॉडकास्ट, मतलब इस Podcast में मज़ा आया हो तो ज़रूर कमेंट करना, हम भाई के साथ पार्ट टू करेंगे। और अगर आपको Horror Stories सुनने का शौक़ है तो एक बहुत ही बढ़िया चैनल है khooni monday के नाम से, भाई का ही चैनल है, उसके 3.5 मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं और उसका एक स्पेशल Podcast स्पॉटिफाई पे भी आता है, तो उस पर वो एनिमेटेड Horror Stories सुनाते हैं। और अगर आपके पास कोई स्टोरीज है तो आप इन्हें भेज भी सकते हैं।
आप बिल्कुल भेज सकते हैं डिस्क्रिप्शन में।
और कोई सुननी है तो इनके पास स्टोरीज का भंडार पड़ा हुआ है चैनल पे और और भी डालते रहते हैं ये।
मतलब अगर तुम लोगों को Horror Stories का शौक है तो फिर तो चैनल पे आ जाओ और खूब सारी कहानियां सुनो, मजा आएगा।
और अगर आपको इस Podcast में मज़ा आया तो कमेंट करो, हम और ऐसे Podcast भी करेंगे। तो फिलहाल दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब कर दो, गोल बटन स्क्रीन पर आ रहे हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर इंस्टाग्राम पे, स्पॉटिफाई पे सब
हर जगह हमारे प्यारे गेस्ट को, हमारे प्यारे भाई को फॉलो कर दो भाई।
फॉलो कर दो। और
और भाई ने जो कहानियाँ बताई हैं हम लोग को भाई बहुत मज़ा आया है।
बहुत मज़ा आया भाई।
मुझे भी मुझे भी बहुत मज़ा आया तुम लोगों के साथ, मतलब एक समा बन गया था, अभी भी समा बंधा हुआ है, मुझे ऐसा लग रहा है वो।
भाई है अभी भी अभी भी।
हैवीनेस है आपको, आई है हैवीनेस?
मुझे भी आई है, मुझे भी आई है कि।
भाई शरीर हैवी हो गया, माहौल हैवी हो गया।
अब चलो राजमा चावल खाने चल रहे हैं, कुछ नहीं, ज्यादा मत सोचो इन चीजों पे, इन चीजों पे ज्यादा मत सोचो।
ये बात भी ठीक है वैसे।
चलो मिलते हैं।